नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल गोयल आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। GSTR 1 में बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट होने वाला है दोस्तों। आप कमेंट करके बताना ये इम्प्रूवमेंट होने से क्या कितना समय आपका बच पाएगा दोस्तों। तो वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के एंड में जाते जाते आप प्लीज कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। तो आइए चलते हैं सीधे ट्विटर पेज पे। तो अगर आपने अभी तक हमारे Twitter handle को फॉलो नहीं कर रखा है तो आप हमारे ट्वीट पेज को यहाँ से CA R Goyal के नाम से सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। जीएसटी टेक की तरफ से जो ट्वीट आया है इसमें उन्होंने क्या बताया दोस्तों, आइए देखते हैं। Changes in table tile documents count. तो जो भी टेबल्स है आपके GSTR 1 में, जो टाइल डॉक्यूमेंट्स इसको बोल रहे हैं, उसमें जो काउंट्स है उसमें क्या बदलाव आ रहे हैं, आइए एक एक देखते हैं। सबसे पहला बदलाव, real time count of records added will be shown on each table. अभी आप आपका ऑफलाइन यूटिलिटी के थ्रू अपलोड करते हो, फिर कुछ समय वो जनरेट समरी करने में लेता है, फिर वो काउंट आपको हर एक टेबल का मेन पेज पे दिखाता है कि इसमें इतने रिकॉर्ड, इसमें इतने रिकॉर्ड। तो अब ये बोल रहे हैं रियल टाइम काउंट, तो इसका क्या मतलब है इस पर्टिकुलर इस लाइन के हिसाब से? तो जैसे ही आप अपलोड करोगे हाथों हाथ इंस्टेंटली बता देगा वो कि कितने रिकॉर्ड आ गए हैं दोस्तों। अभी ये इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, जैसे ही इंप्लीमेंट होगा डेफिनेटली हम इसके ऊपर आपको वीडियो बना के दिखाएंगे कि कैसे रियल टाइम काउंट हो रहा है। बाकी आप जब खुद भी करोगे तो भी आपको आइडिया लग जाएगा। इससे क्या होगा, this will help easy reconciliation of added records, perfect. दूसरा, count of records is now more informative with status of added record along with colour coding. तो जो भी रिकॉर्ड्स आप ऐड करोगे, आपने बहुत बार देखा होगा, आपने 500 एंट्री करी, कुछ एंट्री प्रोसेस हो जाती है, कुछ नहीं होती है, या कहीं किसी जीएसटी नंबर का इश्यू है, किसी भी चीज के इश्यू की वजह से एरर आ जाती है, एरर रिपोर्ट जनरेट हो जाती है, तो उससे क्या होता है, एरर रिपोर्ट से कुछ एक तो डेटा जाता है, कुछ डेटा नहीं आता है। तो अब ये बोल रहे हैं कि तीन तरीके से दिखाया जाएगा। एरर रिकॉर्ड रेड में आपको दिखाया जाएगा, पेंडिंग रिकॉर्ड्स ये ब्लू में दिखाया जाएगा, कोई अगर प्रोसेस में होगा, काउंट नहीं, काउंट में नहीं आया होगा तो वो कुछ समय बाद प्रोसेस भी हो जाना चाहिए। सक्सेसफुली प्रोसेस, जो सक्सेसफुली प्रोसेस हो जाएंगे वो आपको अलग से ग्रीन में दिखाए जाएंगे। तो जो एरर आएगी वो आपको अलग से, आई बिलीव हम डायरेक्टली अलग से एरर देख पाएंगे, और अगर वहीं की वहीं उस एरर को सुधार करने का मौका मिल जाएगा तो और भी हमारे लिए अच्छी बात हो जाएगी दोस्तों। तो ये दो तीन अपडेट हैं जो GSTR 1 में आ रही है। रियल GSTR 1 फाइल करते समय हम आपको ये चीज एक्चुअल में लाइव करके भी दिखाएंगे। तब तक के लिए आप चैनल पे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज कमेंट जरूर करें कि ये चीज आपको कैसे हेल्प करने वाली है, कितना समय आपका इससे बच सकता है, कि क्या हेल्पफुल है भी या नहीं है दोस्तों। और चैनल पे बने रहिए, जल्दी ही हम आपके पास जीएसटी पोर्टल पे GSTR 1 भरते समय ये सारी चीजें, एरर रिकॉर्ड्स क्या आ रही है, पेंडिंग रिकॉर्ड्स कैसे दिख रहा है, सक्सेसफुली प्रोसेस कैसे दिख रहा है, रियल टाइम हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सारी चीजें हम आपको दिखाने वाले हैं दोस्तों। मिलते हैं नए वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।